हारु फिक्स सैमसंग एस फाइफ एल्टी डिस्प्ले नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अपना जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है उसको केसे फिक्स कर सकते हैं ठीक है अगर आपका जो डिस्प्ले स्क्रीन है यहाँ पर काम नहीं कर रहा है अच्छी तरीके से ठीक है आप टाच यहाँ पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको केसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तो कुछ solutions बताऊंगा इसके regarding पर ठीक है आपका problem दोस्तो यहाँ पर solve हो सकते है अगर यह software के related कोई भी problem है तो जब भी दोस्तो यह चीज़ का problem आ जाते है आपकी device पर तो दोस्तो यह hardware के वज़ा से आते है या तो फिर software के वज़ा से ठीक है तो दोनों में से दोस्तो कोई भी problem आपको यहाँ पर हो रहा होगा अगर आपके screen वगएरा damage है तो यह दोस्तो एक hardware का issue है तो आपको simply technician के पास जाके fix करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तो यहाँ पर मान दिजिए आपका screen पे कोई भी damage नहीं है फिर भी आपको इस तरीके का problem आ रहा है तो आपको कुछ solution से आपे follow कर लेना है उसके बाद भी hardware का issue हो सकते है ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके channel को subscribe करते हुए बेल आइकून को क्लिक करना है और अगर आप online पेसा कामाना चाहते है तो वीडियो description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते है चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते है तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी problem आ जाते है आपका जो case है दोस्तो उसको देखें ठीक है आपका जो back cover है उसको remove कर दीजे और सारे साथ में दोस्तो आगर आपके screen पे कुछ भी यहाँ पे screen guard वगएरा लगाया हुआ है ठीक है कुछ temper वगएरा है तो उनको आप remove करके देखें ठीक है back cover, screen guard, stickers तो उन सब को आप remove करके देखें आपने screen से और screen को थोड़ा साफ करके देखें क्योंकि दोस्तो अगर गाम वगएरा लग जाते तो भी आपको problem हो सकते है ठीक है reasons रहते है basics reasons और basic solutions ठीक है काम हो जाते तो आप भी यह सबसे पहले करके देखें solve हो जाते problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तो आप जाएए setting पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage दोस्तो completely consume हो चुका है storage full है तो storage को 40% या फिर 30% आप free आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तो applications चेक किजिए अगर कोई भी बैट अप्लिकेशन से जैसे की third party application यहाँ पर कोई भी unknown website से install किया हुआ application तो उनको भी आप डिलेट करें अगर बहुत सारे storage का issue है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होते वो lagging का issue होते और hang होने के वज़े से इसा problem होते तो आप एक बार जरूर यह try करके देखें अगर इससे काम बन जाता ही तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो problem आ रहा है तो आप touch check करके देखें ठीक है अपने mobile पर touch check करके देखें उसके लिए दोस्तों आपको developer option चाहिए होगा यहाँ पर तो developer option दोस्तों मैं enable कर लेता हूं तो दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पर तो built number पर आपको 7 बार click करना है उसके बार mobile profile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहाँ पर है हमें वह search करना है तो लास्क पर है आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोड़ा सा नीचे जाके search करते हैं pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पर आप slide करके देखें ठीक है इस तरह के से आपको ड्रो करके देखना है screen अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच म problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पता लग जाएगा किस area में आपका screen पर touch problem है यह touch issue है या फिर क्या problem है आपको यहीं से पता लग जाएगा अगर आपका यहाँ पर touch का issue आजाते तो touch का जादा मिस ह altogether क्या कर सकते ताच को चेंज भी कर सकते यदफिर डिस्पले चेक करवा सकते किसे भी टेकिनिशइन के पास जाके तो इस तरह से बीलिक्रात किक कर सकते हैं उक्यास क्यों पर चैक कर और आपको features मिलेगा तो future improvement to perform ठीक है तो आपके device में और भी ज्यादा यहाँ परफुमेंस अच्छा होने के लिए आपको software update दिया जाते हैं तो software को update करें और उसके बाद चेक करके देखें दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पे solved हो जाएगा ठीक है तो इस तरीगे से आप अपने problem को fix कर सकते हैं by any chance अगर problem solve ना हो तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पे जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पे डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service industry पास जाके fix कर सकते है वाइरिंग का issue हो सकते है मा रबोट problem हो सकते है डिस्पले खराब हो गया लगते हैं तो वह check करने के बाद आपको पता चलेगा ठीक है उनके पास से इक मीटर होते हैं उसे check करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह किसे दोस्तों डिस्पले screen touch problem हमें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंदें आओगा thanks for watching